Hello guys, मैं आपके लिए Bodybuilding World से news और updates लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले हम कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करेंगे। तो sahil khan ने अपने Instagram पर कंप्लीट कर चुके हैं 5 मिलियन फॉलोअर्स। Eddie hall ने अपने यूट्यूब पर कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन subscribers और sunit jadhav के घर पर बेटी पैदा हुई है। तो इन सभी के लिए हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस फ्रॉम मी। तो फर्स्ट न्यूज़ है jeremy bundia की तरफ से। jeremy bundia हमारे 4 टाइम्स मेंस फिजिक डिवीजन के विनर। तो उन्होंने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है, उसमें वो कुछ इम्प्रेसिव बिल्कुल नहीं लग रहे हैं। उनके लेग्स और उनके अपर बॉडी के प्रपोर्शन कुछ अलग ही लग रहे हैं। उनके लेग्स बड़े लग रहे हैं और उनके अपर बॉडी स्मॉल लग रही है। उन्होंने अपना बहुत ज़्यादा मसल मास लूज़ किया है। उनके लेग्स मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगे, लेग्स में बहुत ज़्यादा साइज़ है, पर उनके अपर बॉडी बिल्कुल मस्कुलर नहीं लग रही है। उनकी अपर बॉडी बिल्कुल फ्लैट लग रही है। उन्होंने अपना कीमती मसल मास लूज़ किया है। उनका पेक टीयर हुआ है, उनका शोल्डर्स में इंजरी है। इसकी वजह से मुझे लगता है उन्होंने अपना मसल मास लूज़ किया है क्योंकि वो रिकवर करना चाहते हैं। और उन्होंने इस बार मतलब 2020 के Mr.olympia में कम्पीट करने के भी आसार बताए हैं। मतलब उन्होंने अपने Instagram पर फाइट फॉर फाइव ये कैंपेन चलाया है। मतलब वो इस 2020 के Mr.olympia में कम्पीट करने वाले हैं। पर इन इंजुरीज और इतना ज़्यादा मसल मास लूज करने के बाद मुझे नहीं लगता कि इस साल jeremy bundia compete करेंगे, और अगर कम्पीट भी करते हैं तो उनकी कुछ इतनी खास प्लेस नहीं आने वाली है। तो सेकेंड न्यूज़ है इंडिया के men's physique athlete junaid kaliwala के बारे में। तो junaid kaliwala ने अपने Instagram पर यह बताया है कि वो लाइव स्ट्रीम में कोलैब करने जा रहे हैं Mr.olympia 2019 के Mr.olympia मेंस फिजिक के Mr.olympia raymond admond के साथ कोलैब करने जा रहे हैं। मतलब वो अपने Instagram पर लाइव आने वाले हैं, वो भी raymond admond के साथ। तो ये बहुत ज़्यादा बढ़िया न्यूज़ है। ये बहुत ज़्यादा बढ़िया न्यूज़ है मेंस फिजिक के एथलीट्स के लिए या फिर इंडिया के लिए कि अपना इंडिया का एक एथलीट मेंस फिजिक के विनर के साथ कोलैब करने जा रहे हैं। तो इस लाइव स्ट्रीम को मैं ज़रूर देखूंगा, आप भी ज़रूर देखिए। तो थर्ड न्यूज़ है brandon handricson की तरफ से। brandon handricson 2018 के मेंस फिजिक डिवीजन के विनर। तो brandon handricson ने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है, उसमें वो बहुत अच्छे लग रहे हैं। वो अभी भी लीन लग रही है क्योंकि उन्होंने पिछले ही कुछ दिनों में अर्नोल्ड क्लासिक में कम्पीट किया था और उसमें उनकी सेकेंड पोजीशन आई थी। इस फोटो में वो बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, पर, पर वो स्टेज पर कभी भी इतने अच्छे नहीं लगते। मतलब, मतलब वो स्टेज पर हमेशा वाटर लगते हैं, सॉफ्ट लगते हैं। उनके एब्स के एरिया में हमेशा से पानी भरा रहता है, पर वो बाकी अपनी जिम फोटोज़ में या फिर कोई, कोई और फोटोज़ में वो हमेशा लीन लगते हैं, पर वो स्टेज पर उनकी कंडीशनिंग बिगड़ जाती है। इसका कारण क्या है ये ब्रैंडन को ही पता। तो मैं ये ज़रूर उम्मीद करता हूँ कि ब्रैंडन अगली बार जब स्टेज पर आए वो बहुत ज़्यादा लीन आए और ड्राई आए। तो नेक्स्ट न्यूज़ है टेरेंस रफिन या फिर रफ डीजल की तरफ से। तो रफ डीजल ने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है, तो उन्होंने पिछले कुछ दिनों में अर्नोल्ड क्लासिक क्लासिक फिजिक में कम्पीट किया था, तो उसमें उनकी सेकेंड पोजीशन आई थी। फर्स्ट पर रहे थे एलेक्स कैम्बरनेरो। तो इस physique update में आप देख सकते हैं कि वो प्रिटी लीन लग रहे हैं, मतलब वो बहुत ज़्यादा लीन लग रहे हैं। उनकी स्मॉल वेस्ट उन्हें बहुत ज़्यादा मदद करती है। उनके बड़े लेग्स उनके वी टेपर को बहुत ज़्यादा निखारते हैं, पर उनके वीक आर्म्स उनके प्रपोर्शंस को बिगाड़ते हैं। अगर वो थोड़ा सा भी आर्म्स में साइज गेन करते हैं तो उनका फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट होने वाले हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ है Ian vallerie की तरफ से। Ian vallerie एक प्रो बॉडी बिल्डर और क्रिस बमस्टेड के कोच। तो Ian vallerie पिछले साल Mr.olympia में क्वालिफाई होने से सिर्फ एक पॉइंट से चुके थे। वो बहुत सारे शो में सेकंड थर्ड सेकंड थर्ड आए थे। तो इस बार वो ईगरली वेट कर रहे हैं कि वो कब Mr.olympia के लिए क्वालिफाई हो जाए। तो आप इस physique update में देख सकते हैं कि उन्होंने अपना एब्स मेंटेन किया है, अपना एक कंडीशनिंग लेवल मेंटेन किया है। उन्होंने इस फोटो के कैप्शन में लिखा भी है not fat yet, मतलब वो अभी भी फैट नहीं बने हैं, उनका अभी भी ऑफ सीजन चल रहा है, मतलब वो लीन गेन पर है। तो इस गेनिंग के दौरान उन्होंने सिर्फ मसल मास गेन किया है और कुछ फालतू का फैट नहीं गेन किया है। तो मुझे लगता है Ian vallerie इस बार बहुत ज़्यादा ट्राई करने वाले हैं Mr.olympia में कम्पीट होने के लिए, तो वो डेडिकेटेडली सारे काम कर रहे हैं। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि Ian vallerie इस बार Mr.olympia के लिए क्वालिफाई हो जाए और वो हमें स्टेज पर दिखे और टॉप टेन में भी सिलेक्ट हो जाए। तो लास्ट न्यूज़ है sergi constance की तरफ से। तो sergi constance ने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है। इस physique update में वो मस्कुलर लग रहे हैं। उन्होंने इस क्वारंटीन के फेज में अपना मसल मास मेंटेन किया है। sergi constance ने 2017 में मेंस फिजिक में कम्पीट किया था, पर उसके बाद उन्होंने किसी भी शो में कम्पीट नहीं किया। sergi constance के पास बॉडी बिल्डिंग के बहुत अच्छे जेनेटिक्स हैं। अगर वो किसी भी शो में कम्पीट करेंगे, डेडिकेटेडली किसी भी शो में कम्पीट करेंगे, तो उनकी प्लेस जरूर आ सकती है, पर क्यों पता नहीं किसी भी शो में वो कम्पीट ही नहीं कर रहे हैं। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि sergi constance फिर से स्टेज पर आए और वो स्टेज पर कम्पीट करने लगे। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करो और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए सब्सक्राइब भी जरूर करो। और अगर आपके पास कोई भी बॉडी बिल्डिंग फील्ड से रिलेटेड न्यूज़ है तो हमें ज़रूर Instagram पर शेयर कीजिए। हमारा Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आपको अच्छा भी लगे तो फॉलो भी कीजिए। Thank you.